Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to discuss 2019 question paper of electronics drawing and drafting. तो अभी तक मैंने इस कोर्स के सारे ऑलमोस्ट सारे टॉपिक को कवर करके सारे का वीडियो लेक्चर अपने वेबसाइट पे अपलोड कर दिया है ऑलरेडी। उसके अलावा यूट्यूब चैनल पे भी अपलोडेड है और वीसीएस पे भी अपलोडेड है। तो अब जब ये कोर्स कंप्लीट हो चुका है तो मुझे लगा कि क्वेश्चन बैंक भी आपको सॉल्यूशन करके अगर दे दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसी के लिए मैंने सबसे पहले उठाया है 2019 का Question Paper को। आज हम लोग उसका क्या करेंगे, जो 20 objective question है उसका सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस, उसका सॉल्यूशन पे डिस्कशन करेंगे और उसके बाद उसमें subjective question कौन है और कौन से लेक्चर में मैंने उसको कवर किया है वो वो भी आज मैं डिस्कस करूंगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो ये है 2019 का क्वेश्चन बैंक। ओके, तो आप लोगों ने ये क्वेश्चन 2019 में जो पूछा गया था वन बाय वन करके मैं डिस्कस करता हूँ। पहले इसको थोड़ा जूम कर लिया जाए। ओके, ये क्वेश्चन मैंने एक वेबसाइट से निकाला है जहाँ से डाउनलोड किया मैंने इसको। आपको एक बड़ा सा पिक्चर करके दिखाता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। I hope अब आपको दिखाई दे रहा होगा हर चीज़ अच्छे से। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको अगर हम लोग डिस्कशन करना चाहें तो एक्चुअली में ये है क्या, एक second, wait something I want to draw, okay let's it. देखिए पहला क्वेश्चन जो है, which of the following symbol represent passive element. तो हम लोगों ने एक चैप्टर में, मतलब एक लेक्चर में, सबसे पहला लेक्चर जो था मेरा जो सिंबल्स के ऊपर लेक्चर है, और उससे पहले मैंने सेमीकंडक्टर फिजिक्स के ऊपर लेक्चर बनाया था, ठीक है, जो कि यूनिट आपका सबसे पहला यूनिट है, उसमें एक्टिव एंड पैसिव एलिमेंट के बारे में डिस्कशन किया है। तो वहां से ये क्वेश्चन है सबसे पहला कि which of the following symbols represent passive element. तो पैसिव एलिमेंट कौन हो जाएगा, तो डायोड भी आपका पैसिव है, रेजिस्टर भी पैसिव है और आपका ये क्रिस्टल डायोड भी पैसिव एलिमेंट में आता है। तो ये ऑप्शन हो जाएगा option D, okay, all of the above. पहला क्वेश्चन जो है उसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above. उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका, सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, सिंबल दिया हुआ है यहाँ पे बना के और कह रहा है कि ये किसका सिंबल है। तो सिंपली ये सिंबल आपको लॉजिक डायग्राम यूनिट में मैंने इसको एक्सप्लेन किया है सारे लॉजिक गेट को, तो इसको देख के आइडेंटिफाई ये करना है कि ये कौन सा लॉजिक गेट है। तो ये लॉजिक गेट जो है, सिंबल जो है, ये किसका है, तो ये एक्सनॉर का है। एक्सॉर मैंने बताया, फिर उसके बाद एक्सनॉर बताया। तो एक्सॉर का क्या होता है सिंबल में अगर बात करें तो क्या लिखते हैं, एक्सॉर को ए एक्सॉर बी, ठीक है। अगर ये बबल नहीं होता तो ये एक्सॉर होता, लेकिन ये क्या है, इसके आगे बबल लगा हुआ है यानी not gate भी लगा हुआ, तो ये एक्सनॉर है। तो इसको हम लोग सिंबल लिखते हैं ए एक्सनॉर बी। एक्सनॉर को डॉट से इंडिकेट करते हैं, सर्कल के अंदर डॉट, ओके। उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, इसको और दूसरा रिप्रेजेंटेशन क्या है कि एक्सॉर के ऊपर अगर हम लोग कॉम्प्लीमेंट लिख दें, एक्सॉर के ऊपर अगर हम लोग कॉम्प्लीमेंट चढ़ा दें तो ये बन जाता है एक्सनॉर। तो ये दोनों आपस में बराबर होता है, ठीक है। जब भी आप एक्सॉर देखिए, यहाँ पे देखिए ऑप्शन में क्या है, एक्सॉर भी है एक्सनॉर भी है, लेकिन आपको पता होना चाहिए एक्सॉर का ही कॉम्प्लीमेंट होता है एक्सनॉर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, बी आंसर हो जाएगा, ओके। अगर ऐसा ना दिया रहता, ऐसा दिया रहता तब हम लोग इसको टिक करते हैं, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पे ये नहीं दिया हुआ, बल्कि इस तरह के फॉर्म में दिया हुआ, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, ए एक्सनॉर बी।
ओके, आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कह रहा है, which of the following is the symbol of not gate. तो सिंपल ये तो सबको पता है not gate कौन होगा, तो ये दिख रहा है, ठीक है, ये not gate है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। चौथा क्वेश्चन को देखते हैं, ये कह रहा है हाफ सब्ट्रैक्टर रिक्वायर्ड। तो हाफ सब्ट्रैक्टर आप लोगों ने पढ़ा होगा कि हाफ सब्ट्रैक्टर में दो चीज था, वो क्या था, एक था डिफरेंस होता है और एक होता है बोरो होता है, ठीक है, दो आउटपुट आता है, एक डिफरेंस और दो एक बोरो, ठीक है। ए बी क्या होता है, इनपुट होता है, ये बी का मतलब होता है वहां पे बोरो। तो इन दोनों का लॉजिकल एक्सप्रेशन जब हम लोग ड्रा किया था तो ये क्या था, इसका आता है ए एक्सॉर बी, डिफरेंस कैसे निकलता है, ए एक्सॉर बी, और बोरो कैसे आता है, तो बोरो आता है ए बार बी, यानी एक not gate चाहिए होता है, एक एंड गेट चाहिए होता है। तो यही कह रहा है हाफ सब्ट्रैक्टर के लिए मेनली क्या चाहिए, तो पहले एक एक्सॉर गेट चाहिए, फिर एक not gate चाहिए, ठीक है, और उसके बाद एक एंड गेट चाहिए, ए, ए बार इंटू बी है ना, तो ये एंड गेट हो गया, एक not gate हो गया और एक एक्सॉर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। ओके, तो इतना आसान क्वेश्चन, क्वेश्चन बहुत ही आसान होता है, बस सिर्फ आप सोचिएगा आराम से बैठ के, इत्मीनान से टिक कर पाइएगा, एकदम इजी क्वेश्चन होता है। आगे चलते हैं, which of the following is a part of calculator. Simply calculator का कौन सा कौन सा पार्ट होता है, तो कैलकुलेटर के अंदर अर्थमेटिक यूनिट होता है कैलकुलेशन करने के लिए, मेमोरी यूनिट होता है स्टोर करने के लिए, और प्रोग्राम कंट्रोल जो कंट्रोलिंग होता है वो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट भी होता है, तीनों होता है, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। ये सब तो बहुत छोटा छोटा क्वेश्चन है। ओके, आगे आते हैं, डायफ्राम, देखिए लिख रहा है diaphragm can be a part of, ठीक है, डायफ्रैग्म एक्चुअली में होता क्या है, तो ये होता है, इसको कहते हैं हम लोग डी डिटेक्टर, इसका ये सिंपली इसको कह सकते हैं कि ये एक तरह का ट्रांसड्यूसर होता है। ओके, ये क्या होता है, एक तरह का ट्रांसड्यूसर होता है। ट्रांसड्यूसर का काम क्या होता है, ये नॉन फिजिकल क्वांटिटी को क्या करता है, सॉरी फिजिकल क्वांटिटी को क्या करता है, ये इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट कर देता है, या फिर वाइस वर्सा। ओके, यानी आप अगर वॉइस बोल रहे हैं तो उसको किसमें कन्वर्ट कर देगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, और अगर आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल आ रहा है तो उसको फिर वॉइस में कन्वर्ट कर देगा। तो इसमें क्या है, ये दोनों में लगा रहा था, स्पीकर में भी लगा था, माइक्रोफोन में, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग, सातवां क्वेश्चन जो है वो कह रहा है in TV transmitter, TV transmitter में यूज किया जाता है वीडियो सिग्नल को मॉड्यूलेट करने के लिए कौन सा मॉड्यूलेशन को यूज किया जाता है। वीडियो के लिए जब पूछा जाए कि वीडियो सिग्नल के लिए कौन सा मॉड्यूलेशन यूज होता है तो वो एएम होता है। ओके, और अगर पूछा जाए कि साउंड सिग्नल के लिए क्या कौन सा यूज होता है, वो होता है एफएम। याद रखिएगा आप लोग, टीवी ट्रांसमीटर में जब भी हम लोग बात करेंगे तो मॉड्यूलेशन के लिए कौन सा मॉड्यूलेशन यूज करते हैं, वीडियो के लिए एएम, और साउंड के लिए क्या यूज करते हैं, एफएम। आगे चलते हैं। Okay okay, discriminator is a part of, ठीक है, डिस्क्रिमिनेटर क्या होता है, ये होता है सिंपली डी मॉड्यूलेटर। ओके, तो डी मॉड्यूलेटर को डिस्क्रिमिनेटर भी कहा जाता है। तो डिस्क्रिमिनेटर कहाँ होगा, ट्रांसमीटर में तो होगा नहीं, ठीक है, ये किसमें होगा, रिसीवर में होगा, ठीक है। इसमें हम लोग एक फोस्टर सीले डी मॉड्यूलेटर पढ़ते हैं एफएम में, उसमें इसमें साफ साफ लिख रहा था वो क्या है, फोस्टर सीले जो बोल रहे हैं वो डिस्क्रिमिनेटर है। डिस्क्रिमिनेटर सिंपल जहां पे आएगा उसका मतलब होता है डी मॉड्यूलेटर। जब भी आप ब्लॉक डायग्राम का वीडियो लेक्चर देखिएगा जिसमें कम्युनिकेशन सिस्टम के ब्लॉक डायग्राम के ऊपर बात किया गया है, वहां पे हम लोगों ने दो चीज बात किया, एक मॉड्यूलेटर ब्लॉक का और एक डी मॉड्यूलेटर ब्लॉक का। तो डी मॉड्यूलेटर ब्लॉक कहाँ होता है, रिसीवर साइड में होता है। तो डिस्क्रिमिनेटर is a D modulator, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए।
ओके, आगे आते हैं, which of the following device can be work as an amplifier. ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है कि एम्पलीफायर कौन सा काम करता है, किसको हम लोग एम्पलीफायर की तरह यूज करते हैं। रेजिस्टर इंडक्टर को यूज करते नहीं, डायोड को यूज करते नहीं, सिर्फ ट्रांजिस्टर ही, जिससे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप का क्या बताते हैं, बनाते हैं, एम्पलीफायर बनाते हैं। ओके, आप लोगों को पढ़ाया गया पावर एम्पलीफायर, उससे रिलेटेड बहुत सारा ट्रांजिस्टर से common emitter, common base, common collector, सारे का मैंने वीडियो लेक्चर में अपने वीडियो लेक्चर में अच्छे से डिटेल से एक्सप्लेन किया है, ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को, ट्रांजिस्टर टाइप्स को, different types of multi stage amplifier को, सब कुछ। अगर आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे वीडियो लेक्चर को जाकर Electronics Drawing and drafting का जरूर देखिए, उससे आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। I hope. आगे चलते हैं, which of the following multi vibrator does not require trigger input. कह रहा है कौन सा मल्टी वाइब्रेटर जो है वो ट्रिगर इनपुट, किसी भी तरह का ट्रिगर इनपुट यानी अलग से उसको कोई भी इनपुट नहीं चाहिए होता है, बिना इनपुट के, विदाउट इनपुट यानी विदाउट ट्रिगर इनपुट के वर्क करता है, तो वो कौन होता है, ए स्टेबल होता है। ओके, ए स्टेबल का याद रखिएगा क्या क्या प्रॉपर्टी होता है, तो विदाउट ट्रिगर इनपुट के ये वर्क करता है। ए स्टेबल को कहा जाता है फ्री रनिंग मल्टी वाइब्रेटर भी कहा जाता है। कभी कभी पूछा जाता है कौन फ्री रनिंग मल्टी वाइब्रेटर है, ठीक है, किस मल्टी वाइब्रेटर को फ्री रनिंग मल्टी वाइब्रेटर कहा जाता है, तो ये ए स्टेबल को ही कहा जाता है। दूसरा इससे सवाल हो सकता है कि स्क्वायर वेव जनरेटर किसको कहा जाता है, स्क्वायर वेव जनरेटर किसको कहा जाता है, ये भी ए स्टेबल ही को कहा जाता है। ठीक है, मोनो स्टेबल और बाई स्टेबल इसके अलावा होता है, तीन तरह का मल्टी वाइब्रेटर होता है, mono stable, bi stable, A stable. Mono stable के पास एक स्टेबल स्टेट होता है और इसको एक ट्रिगर इनपुट चाहिए होता है एक्टिव होने के लिए। ओके, बाई स्टेबल के पास दो स्टेबल स्टेट होता है। ए स्टेबल के पास क्या होता है, स्टेबल स्टेट जो होता है वो चेंज करता रहता है कंटिन्यूअसली, जिसकी वजह से ये क्या जनरेट करता है, स्क्वायर वेव जनरेट करता है। तो आपसे ये सवाल पूछा गया है किसमें ट्रिगर इनपुट की जरूरत नहीं है, तो वो कौन है, ए स्टेबल है। ओके, ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर को इनपुट ट्रिगर की जरूरत नहीं पड़ती। आगे चलते हैं, नाइन्थ कह रहा है ये सिंबल जो है, this is the symbol of, किसका सिंबल है ये, तो ये फेट का, सिंपली जेफेट का सिंबल है, मालूम है आपको। ठीक है, तो जब एरो अंदर की तरफ रहता है, याद रखिए जब एरो अंदर की तरफ रहता है तो ये कहलाता है एन चैनल, और जब ये एरो ऐसे ही बना रहेगा, सेम सेम चीज बना रहेगा ऐसे ही करके, ठीक है, और ये एरो अगर पी बाहर की तरफ दिखाया रहेगा तो ये कहलाएगा पी चैनल। ओके, तो अभी ये क्या है, एन चैनल है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, in which of the following amplifier output current flows for full cycle of the input signal, यानी कह रहा है कि किस एम्पलीफायर में जो आपका करंट फ्लो करता है वो फुल साइकिल के लिए फ्लो करता है। फुल साइकिल मतलब 360 डिग्री पूरे के लिए। ओके, तो आप पढ़िएगा पावर एम्पलीफायर जब पढ़िएगा तो उसमें तीन तरह का एम्पलीफायर होता है, class A, class B, class C. उसके बाद मिक्स करके बनाया जाता है क्लास ए बी करके, ठीक है, तो पुश पुल एम्पलीफायर के अंदर जाता है। वो सारा बाद में आपको डिटेल से एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में सब चीज पढ़ना है, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ याद रखना है कि जब 360 यानी फुल साइकिल की बात करेंगे तो कौन सा पावर एम्पलीफायर यूज होता है, तो होता है क्लास ए। और जब हम 180 डिग्री की बात करेंगे, 180 डिग्री मतलब हाफ, हाफ साइकिल की बात करेंगे तो ये हो जाएगा क्या, क्लास, सिंपली ये क्या बात करेंगे, इसमें क्लास बी हो जाएगा, इसमें क्लास सी हो जाएगा। यानी देखिए तीन तरह का पावर एम्पलीफायर की बात ही करेंगे हम लोग, क्लास ए का, क्लास बी का और क्लास सी का। तो क्लास सी में क्या हो जाता है, 180 से थोड़ा कम, 90 से ज्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है फुल साइकिल, फुल साइकिल का मतलब क्या होता है, 360 डिग्री। 360 डिग्री किसमें करंट फ्लो करता है, तो वो होता है क्लास ए में। ओके, आगे चलते हैं।
कह रहा है which of the following device can be used as use to store data, कौन सा डिवाइस जो है वो डेटा को स्टोर करने के लिए यूज किया जाता है। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, वो बहुत ही बेसिक मैंने इसको ऑलरेडी लॉजिक डायग्राम के यूनिट में कवर किया था कि शिफ्ट रजिस्टर, शिफ्ट रजिस्टर एक ऐसा डिजिटल सर्किट होता है जिसमें हम क्या करते हैं, मल्टीपल बाइनरी बिट को एक साथ स्टोर कर सकते हैं। अगर मान लीजिए 4 बिट का शिफ्ट रजिस्टर है तो आप क्या कर सकते हैं, 4 बिट डेटा यानी 1010 इस तरह का अगर कोई 4 बिट का बाइनरी डेटा है तो उसको आप स्टोर कर सकते हैं 4 बिट के शिफ्ट रजिस्टर में। तो यही पूछ रहा है कि कौन सा डिवाइस यूज होता है किसी भी डेटा को स्टोर करने के लिए, तो किसको यूज करते हैं हम लोग, शिफ्ट रजिस्टर को यूज करते हैं। अगर ज्यादा बिट है, 10 बिट है, तो 10 बिट का शिफ्ट रजिस्टर इस्तेमाल करेंगे, जितना बिट का है उतना बिट का शिफ्ट रजिस्टर हम लोग इस्तेमाल करेंगे। ओके, आगे चलते हैं। आगे क्वेश्चन है counter is made of, counter किससे बना होता है? तो सिंपली काउंटर में क्या लगा होता है, काउंटर, ये भी लॉजिक डायग्राम का ही क्वेश्चन है। काउंटर किससे बना होता है? तो फ्लिप फ्लॉप से बना होता है सिंपली। ओके, फ्लिप फ्लॉप क्या होता है? 1 बिट मेमोरी सेल होता है जो एक बिट को स्टोर करता है, और जितना फ्लिप फ्लॉप लगाएँगे उतना बड़ा काउंटर बना सकते हैं। अगर हम लोग को 4 बिट का काउंटर बनाना है तो वो कहां से कहां तक काउंट करेगा, 0 से लेकर 15 तक। ओके, अगर हम 3 बिट का काउंटर बनाएंगे तो कितना काउंट करेगा, 0 से लेकर 7 तक, सो ऑन। ओके, आते हैं हम लोग मल्टीप्लेक्सर। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है, मल्टीप्लेक्सर है, मल्टीप्लेक्सर में क्या होता है? तो मल्टीप्लेक्सर में क्या होता है, सिंपली मल्टीपल इनपुट होता है और सिंगल आउटपुट होता है। मल्टीपल यानी मेनी इनपुट और वन आउटपुट होता है। अगर डी मल्टीप्लेक्सर पूछ दिया जाए तो ये उल्टा होता है, यानी वन इनपुट होगा और मल्टीपल आउटपुट होगा। यहाँ पूछ रहा है मल्टीप्लेक्सर, मल्टीप्लेक्सर में क्या होता है, मेनी इनपुट होता है और सिंगल आउटपुट होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following is a part of AM transmitter, AM transmitter का कौन पार्ट है इसमें से? एएम ट्रांसमीटर आप लोग जब देखेंगे तो उसमें क्या आता है, तो उसमें आता है आपका कैरियर ऑसिलेटर भी आता है और फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लायर भी यूज होता है, ठीक है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। कैरियर ऑसिलेटर कहाँ यूज होता है, एएम में, तो एएम में यूज होता है। लोकल ऑसिलेटर जो हम लोग carrier wave, high frequency carrier wave को जनरेट करने के लिए यूज करते हैं वो होता है कैरियर ऑसिलेटर। ओके, चलिए, if demultiplexer has two select line then it has, देखिए अब डी मल्टीप्लेक्सर का क्वेश्चन आ गया, अभी हम लोग बोल रहे थे डी मल्टीप्लेक्सर क्या होता है, उल्टा होता है। तो सिलेक्ट लाइन अगर दो है तो कह रहा है उसमें इनपुट और आउटपुट कितना होगा। तो सबसे पहले डी मल्टीप्लेक्सर में हमेशा याद रखिएगा इनपुट कितना होता है, एक होता है। तो वन इनपुट वाला कौन है, ये है, ठीक है। सिंपली आप ऐसे ही ढूंढ के बता दीजिएगा, तो आगे कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। डी मल्टीप्लेक्सर जब भी बात करेंगे उसमें क्या होगा, सिंगल इनपुट होगा और मल्टीपल आउटपुट होगा। तो सिंगल इनपुट किसमें लिखा, वन इनपुट, वन इनपुट इसी में लिखा हुआ है, और ये दो सेलेक्ट लाइन है चार आउटपुट होगा। अगर तीन सेलेक्ट लाइन होता तो आठ होता, चार होता तो सोलह होता, टू टू द पावर बढ़ता रहता है, to to the power N के फॉर्म में बढ़ता रहता है। ओके, आगे चलते हैं हम। ये कह रहा है ये सिंबल है, किसका है, तो ये सिंपली ये डायोड की तरह दिख रहा है और साथ में कैपेसिटर भी है, इसीलिए इसका नाम है वेरिएबल कैपेसिटर डायोड। इसका नाम है वेरिएबल कैपेसिटर डायोड, जिसको कहते हैं वैरेक्टर डायोड शॉर्टकट में, ठीक है। इसमें डायोड भी है, कैपेसिटर भी है, इसीलिए इसका नाम है वैरेक्टर डायोड। ओके, चलिए हम लोग सिंबल की तरफ और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। ये आपका क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, which of the following is the symbol of variable inductor. Variable inductor कौन है? देखिए तो ये नॉर्मल इंडक्टर है और ये इंडक्टर इसमें जिसमें एरो लगा रहता है, जिसमें निशान खींचा रहता है, ये वेरिएबल को इंडिकेट करता है, ठीक है। ये कांस्टेंट है, ये वेरिएबल है, तो ये वेरिएबल इंडक्टर बोल रहा है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। ओके, आगे देखिए क्या रहा है, in which of the following device current flows only in one direction. किसमें करंट फ्लो करता है सिर्फ वन डायरेक्शन में, तो किसमें फ्लो करता है, डायोड क्या होता है, यूनि डायरेक्शनल होता है, जिसमें एक डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है, जबकि आपका इंडक्टर हो, रेजिस्टर हो, कैपेसिटर, इसमें क्या होगा, दोनों डायरेक्शन से करंट फ्लो कर सकता है, ठीक है। लेकिन डायोड में क्या होता है, सिर्फ पी से एन की तरफ करंट फ्लो करेगा, जब एन से पी करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, रिवर्स बाइस ओपन सर्किट हो जाता है। ओके, याद रखिएगा, तो डायोड क्या है, यूनिडायरेक्शनल है। आगे चलते हैं, ये आपका ऑब्जेक्टिव फिनिश हो गया। अब क्या है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन के ऊपर आया, तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैंने जो जो आपको पढ़ाया है ऑलरेडी, यानी जो जो मैंने कवर किया अपने लेक्चर में सारे, इससे आपको, अगर आपने मेरा लेक्चर सारा देख लिया तो इसमें आपको पूरा ए टू जेड क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट मिल जाएगा। कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है, या, या तो वो ए में मान लीजिए अगर कोई ऐसा क्वेश्चन अगर पूछा भी गया है तो और में उसका ऑप्शन आपको अवेलेबल है जो मैंने पढ़ाया है, ठीक है। आप अगर ध्यान से पढ़ा होगा तो आपको 100% आपको समझ में आ जाएगा। देखिए पहला क्या है, block diagram of computer draw करना है, तो ये मैंने अपने लास्ट लेक्चर में कवर किया है, जिसको ले आके ब्लॉक डायग्राम ऑफ कंप्यूटर का एक अलग से लेक्चर बनाया है, ठीक है, ब्लॉक डायग्राम में, जिसका लेक्चर नंबर 4 है, देखिएगा वहां जाके आपको मिल जाएगा इसका आंसर, ठीक है। और रिबन माइक्रोफोन ये भी ब्लॉक डायग्राम के अंदर का ही है। ये आइए draw the circuit diagram of common, common collector transistor, तो ये मैंने ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर एक अलग से लेक्चर बनाया है, उसमें इसको मैंने एक्सप्लेन किया है। आगे है कह रहा है transformer coupled class A amplifier, तो क्लास ए एम्पलीफायर का मैंने ब्लॉक डायग्राम बना के उसको एक्सप्लेन किया है। आगे चलते हैं, draw the logic diagram of not gate, and gate और गेट। तो ये सिंपल तो लॉजिक गेट है, ये तो बेसिक लॉजिक गेट, ये तो मैंने सबसे पहले ही एक्सप्लेन किया है, ये तो हर एक स्टूडेंट को लगता है जुबान पे याद रख गया होगा, अब तक इतनी बार मैंने इसको एक्सप्लेन कर दिया। आगे चलते हैं, डायग्राम ऑफ क्या कह रहा है, draw the symbol of tunnel diode, photo diode. तो डायोड वाला जो चैप्टर है डिफरेंट टाइप ऑफ डायोड, उसमें मैंने सिंबल दोनों का दिखाया, टनल डायोड कौन होता है, फोटो डायोड कौन होता है। आगे चलते हैं, शिफ्ट रजिस्टर। शिफ्ट रजिस्टर का पहले मैंने लॉजिक डायग्राम का लेक्चर नंबर 10 और 11 में शिफ्ट रजिस्टर को एक्सप्लेन किया है। इसमें एक अलग, इसमें टाइप्स ऑफ शिफ्ट रजिस्टर के बारे में पूछा जा रहा है, जो कौन सा टाइप है, पैरेलल इन पैरेलल आउट। तो चार तरह का मैंने बताया है, ठीक है, serial in parallel out, serial in serial out, parallel in serial out, parallel in parallel out. तो ये चौथा वाला पूछा जा रहा है, parallel in parallel out serial shift register को ड्रा कीजिए। ओके, आगे क्या है, लॉजिक डायग्राम ड्रा करना है किसका, हाफ एडर का, और उसका ट्रूथ टेबल लेना है। तो ये तो बहुत बहुत बार मैंने बता दिया है, एकदम समझिए ये सब चीज तो जबान पे आपके फिट हो गया होगा already. Circuit diagram of a monostable multivibrator, तो ये मल्टीवाइब्रेटर के चैप्टर में एक्सप्लेन किया गया है। आगे आइए मल्टीप्लेक्सर, तो मल्टीप्लेक्सर तो आपको 100% मतलब अच्छे से समझ में आएगी, और डी मल्टीप्लेक्सर और मल्टीप्लेक्सर पूरा डिटेल से इसका लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड है।
Block diagram of AM transmitter, इसको मैंने ब्लॉक डायग्राम में एक्सप्लेन किया है, AM transmitter, FM transmitter, AM receiver, FM receiver सबको एक्सप्लेन किया है, तो वहां पे ये आपको मिल जाएगा। ओके, आगे चलते हैं। Block diagram of TV receiver, last में जो मैंने लेक्चर अपलोड किया ब्लॉक डायग्राम का, उसमें मैंने किया टीवी ट्रांसमीटर और टीवी रिसीवर के ब्लॉक डायग्राम का नोट्स अपलोड कर दिया है, वहां आप वीसीएस स्पेस को देख सकते हैं। Okay, the diagram of parallel in serial out shift register, तो ये भी आ गया, देखिए दूसरा वाला आ गया, पहला वाला शिफ्ट रजिस्टर कौन पूछा था, पैरेलल इन पैरेलल आउट, यहाँ पूछ दिया पैरेलल इन सीरियल आउट, यानी अब एक्सप्लेन करना आपको P I S O, parallel in serial out को एक्सप्लेन करना है, तो ये थर्ड वाला टाइप है, तो इसको भी मैंने एक लेक्चर में कवर कर रखा है ऑलरेडी। चलिए सर्किट डायग्राम ऑफ क्या, direct couple two stage amplifier, तो डायरेक्ट कपल टू स्टेज एम्पलीफायर मैंने कप, ये मल्टी स्टेज एम्पलीफायर का यूनिट कवर किया, उसमें क्या सबसे पहला वाला जो टॉपिक कवर किया वो है डायरेक्ट कपल। ओके, उसके बाद अब क्या है ट्रांसफार्मर कपल, और उसके बाद क्या है आरएलसी, आरसी कपल। ओके, तीन तरह का कपलिंग किया, आरसी कपलिंग, डायरेक्ट कपलिंग और ट्रांसफार्मर कपलिंग। तो ये सबसे पहला पूछा जा रहा है डायरेक्ट कपलिंग के बारे में, तो वहां से उठा के ड्रा कर देना। Draw the circuit diagram of a dual slope A to D converter, तो मैंने डेटा कन्वर्टर के ऊपर पूरा ऑलरेडी सात लेक्चर कवर किया है, डेटा कन्वर्टर के ऊपर सात लेक्चर को बना के एक यूनिट में डाल दिया डेटा कन्वर्टर के नाम से, तो उसमें आपको dual slope A to D converter को भी मैंने कवर किया है और बाकी सारे टॉपिक को भी कवर किया है। देखिएगा उसमें टाइप में सारा आपको डेटा कन्वर्टर एक साथ मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। डायग्राम ऑफ कार्बन माइक्रोफोन, ये तो उसमें का है, ब्लॉक डायग्राम का है। Four is to one multiplexer, तो आपको ऑलरेडी बता दिया मल्टीप्लेक्सर में सब कुछ है। Logic diagram of full subtractor, full subtractor का मैंने ये लॉजिक डायग्राम में जो यूनिट बनाया, half adder half subtractor full adder full subtractor, तो यहाँ फुल सबट्रैक्टर पूछा हुआ है, पूरा डिटेल से मैंने इसको एक्सप्लेन किया है, इसको आप वहां से देख सकते हैं। आगे बढ़ते सर्किट डायग्राम में फोर बिट एसिंक्रोनस काउंटर, इसके लिए मैंने कहा था कि सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस काउंटर का मैंने एक लेक्चर का ऑलरेडी आपके प्लेलिस्ट में मैंने, मैंने, मैंने जो यूट्यूब पे प्लेलिस्ट अपना बना रखा है Electronics Drawing एंड drafting का, उस पर जाइएगा तो आपको ये लेक्चर ऑलरेडी मिल जाएगा। वहाँ पे फोर बिट एसिंक्रोनस काउंटर कैसा होता है, फोर बिट सिंक्रोनस कैसा होता है, रिंग काउंटर, जॉनसन काउंटर, सारा तरह का काउंटर को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, तो आप वहां से इसको देख सकते हैं। ओके, ये था आपका कंप्लीट Question Paper 2019 का। लास्ट में मैंने क्या किया है आपके लिए, एक सेकंड यहाँ पे और एक लास्ट और में ऑप्शन है, draw the logic diagram of XNOR gate, तो ये सबसे इजी है, एक्सनॉर गेट का आपको लॉजिक डायग्राम ड्रा करना है और उसका ट्रूथ टेबल लिखना है, ये तो बहुत बेसिक हो गया, खत्म। तो लास्ट में मैंने क्या किया है ये देखिएगा, ओके एक सेकंड मैं थोड़ा इसको छोटा कर लेता हूँ, मिनिमाइज कर लेता हूँ ताकि आपको दिखे लास्ट का जो मैंने कवर किया है। एक सेकेंड, हाँ ये देखिए मैंने सारे objective को एक जगह कवर करके ऑलरेडी आपके लिए बना दिया है, ताकि आप जब देखें लास्ट में आए तो इसको जब प्रिंट निकालें तो आपको ये मिल जाएगा, सारे objective का आंसर मैंने यहाँ पे ऑप्शन करके ऐड कर दिया है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो और 2019 का कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं मिला हो जो आपको समझ में ना आए। एकदम ईजी है, सिंपली आप 100% मार्क्स उठा सकते हैं इसमें और बहुत आसानी से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। Okay, thank you so much for watching this, we will meet in the next lecture.